विलकॉम मैडे स्टुडेंट्स तुडेः वी अरग टू लर्ण अन्यू लेशन नेम अप्ध लेशन इस वालीटी ओके आज हम नहीं चेप्टर स्टाट करें चेप्टर का नाम है क्वालीटी ओके यह चेप्टर जो है हमको एक बहुत बड़ी सीख देखे जाता है एक डेडिकेशन एक मोटिवेशन बहुत सारी क्वालीटी यहाँ पर जो क्वालीटी वर्ड यूस किया गया है वो आजकल के जमाने में बहुत ज्यादा सूठ होता है क्योंकि आज आप देखिए मार्केट में कितने सारी चीज़ हो रहा है कि उस चीज की क्वालीटी इतने बेश्टि नहीं मिल रही है इसे इडिवर्टाइजमेंट हो रहा है रही है तो इस चेप्टर में नरेटर को नरेट किया है तो हम यहां पर इन्हों यहीं की द्रश्टी से इनको नरेटर बोलेंगे तो नरेटर ने नरेटर मिल्स हमारे ओथर ठीक है इस पोईट के इस लेशन के जो ओथर है क्वालिटी के जॉन गल्सवर्दी जो कि नरेटर है इन्होंने देखा सबसे पहले चेप्टर की स्टार्टिंग में एक कोशन उठता है कि क्या एक जोटे बनाने वाला वेक्ति होता है क्या हम उसको एक आर्टिस्ट बोल सकते हैं और शूमेकर यां उसकता है इस चेप्टर में देखीए यह कहानी शुरू होती है Mr. Gessler नाम के दो व्यक्ती Gessler Brothers उन्होंने उनके faces एक Ch pregunta जर्मन शू मेकर है और Bye-bye ुष इन लंडन सेंटल्ड हो गए जहां पर उन्होंने अपनी एकARS शूप बनाई है और ये जो नारेटर है ये फॉर्टिन की हैज से 14 years की एज से ही जब इनके पिता जी इन से जूता बनाने जाते थे तब से ही इनको पेचानते हैं ठीक है इन में यह जो गेशलर ब्रदर से यार टू ब्रदास वन इस एल्डर ब्रदर और इस यंगर ब्रदर ठीक है तो नरेटर जाते हैं इनके पास सूस के लिए इनको एक अच्छा कासा सूस बना के देते हैं तो कहानी में इससा बताया गया है कि जब नरेटर जाते हैं तो यह बोलते हैं कि मेरे सूस में कुछ दिक्कत है तो ये जो Mr. Gessler होते हैं Gessler Brothers, ये बोलते हैं कि ये जो शू से, ये हमारे यांका नहीं है क्योंकि मैं मेरे सूस को जब बनाता हूँ, तो इसके कोरने-कोरने मेरे, उसके हर जगा मुझे पता होती है ये सूस हमारे यांका नहीं है लेकिन इसमें जो भी दिक्कत है मैं उसको दूर कर सकता हूँ और अगर यह दूर नहीं होगा तो मैं आपके सारे पेसे return कर दोगा तो एक तो यह जो narrator जाते हैं यह किसी और company का जूता ले जाते हैं उसको भी ठीक कर के देते हैं दूसरी चीज वहां से जब नया जूता जब यह देते हैं तो उसको बहुती quality बहुती sharpness और बहुती fascinating way में बनाके देते हैं और फिर return में ग्रहा को यह भी बोलते हैं कि अगर आपको इसमें कोई दिक्कत आई या फीट नहीं बेटता है या फिर कोई problem आती तो मैं सारे पेसे वापीस लोटा दूँगा आपको ठीक है तो बहुती best quality से बहुती ज़्यादा मेनत करके गेसले ब्रदर सूज बनाते हैं तो नरेटर जो है इनकी यहां से कुछ शूज ले जाते हैं और सूज ले जाते हैं फिर अपने काम पे लोट जाते हैं फिर कुछ दिनोंबाल आते हैं तो देखते हैं कि जब return में आत जाते हैं तो return आके जब यह देखते हैं तो इनको सिर्फ महाँ पर एक ही younger brother दिखाई देता है तो यह बोलते हैं कि आपके elder brother कहा है तो यह बोलते हैं कि मेरे elder brother जो है वो गुजर गया है उनकी मोत हो गई है कुछ दिनों पेले वह नहीं रहे ठीक है सो narrator को बहुत दूख वा इस बात पर फिर वह इंसे जो है younger brother से भी शूज लेके जाते हैं क्योंकि इनको इनकी quality बहुत ही ज्यादा पसंद आती है यहां पर क्या है कि पूरी मेहनत करते हैं गेशलर ब्रदर पूरा dedication करते हैं और यह जो good quality का जो उसमें material यूज करते हैं लेदर जो यूज करते हैं व फिर यहां से एक जोड़ी और सूस ले जाते हैं और एक week के बाद आते हैं फिर जभी एक कुछ दिनों बाद आते हैं तो देखते हैं कि यह बहुत कमजोर हो गए हैं तो इनसे बात करते हैं कि आप इतने week हो गए हो क्या दिक्कत है सूस का तो यह बताते हैं कि जो market में सारा पेशा लगाती है एड़ोटाइजमेंट तो बहुत अच्छे से करते हैं लेकिन जो क्वालिटी रेती है क्वालिटी क्वालिटी सुन्स कोई भी कंपनी नहीं प्रोवाइड करती है और एड़ोटाइजमेंट की वज़े से अधिकतर लोग उस तरफ खीची चले जाते हैं तो ये यंगर ब्रदर ने नरेटर को बताए कि ये ये प्रोवाइड नहीं करते हैं तो नरेटर को काफी दूख हुआ ये एक शूज लेके एक पेर और लेके जाता है कि आप मुझे एक और दे दो मैं आपसे सारी पेले भी खरीद के गया था दो बार एक बार और लेके जाता है जाता है उसके एक विक बात फिर लोटके आता है कि इतने बड़िया क्वालिटी के सूज बना के दे रहे हैं तो क्योंनों मैं ग्रेटी टूज ये ने उनका धन् कुछते दुआ एक व्यक्ति निकलता है कि हाँ आई आपको क्या काम है तो बोलता है कि मिश्टर गेसलर कहा है तो बोलता है कि मिश्टर गेसलर नहीं आप बताई क्या क्या मिश्टर गेसलर कहा है तो बोलता है कि वो भी मर गए मतलब पहले एल्डर ब्रदर की मोत हो चुकी मोत का करण इस्टारवेशन कितने दुख की बात है बहुत ज़्यादा दुख की बात है इस्टारवेशन मत होता है भुक मरी यह जो गेसलर ब्रदर थे इन्हों ने बहुत ज़्यादा dedication के साथ इतना काम किया quality का leather लाते थे और पूरी मेनद से बनाते थे और इतना बनाते रहते थे कि वो खाना भी ढंक से नहीं खा पाए उनकी रोजी रोटी भी नहीं चल पाई क्यों क्योंकि उनका सारा जो पेशा जो आता था वो या तो leather में या फिर रेंट में चला जाता था अच्छे quality का leather लाते थे या रेंट जो उनके shop का था उस पे चला जाता था तो इसलिए जो भुक मरी के कारण ये यंगर ब्रदर भी खतम हो गए तो poet को काफी दूख हुआ narrator को काफी दूख हुआ और उस व्यक्ति से जो अटेंड करना आया था जिसने अब ये दुकान ले ली थी तो ये बोला कि हां he made good boots last में जो एक sentence बोलके जाते हैं he made good boots क्या sentence he made good boots उन्होंने अच्छे जुद्धे बनाए सो कुल मिला के ये वो लोग थे जिन्नोंने अपने काम के लिए पूरी लाइफ कुर्बान कर दी याने ये शूमेकर थी आज के जमाने में इस प्रोफेशन को बहुत ही कमजोर माना जाता है लेकिन इन व्यक्ति ने यहां पर ओथर ने देखो कितने अच्छे से वर्ड में इन फिलिंग्स को पिरोया है कि ये जो ओथर है शूमेकर है पर ये एक आर्टिस्ट से कमनी थे क्योंकि इनके जूते में वो क्वालिटी रेती थी गुट क्वालिटी का लेदर यूज करते थे और पूरा डेडिकेशन के साथ उसको बनाते थे और जब देते थे किसी को तो गारंटी के साथ देते थे कि हम पेसा वाफिस लोटा देंगे अगर कोई दिक्कत है तो नरेटर को काफी दूख हुआ और उसने देखा कि जो इतने क्वालिटी से काम कर रहे हैं वो बुक मरी के करण गये हैं क्योंकि वो सारा पेसा या तो रेंट में चल जाता है गूड क्वालिटी के लेदर में चल जाता लेकिन बाखी कमपणी क्या कर रही है आजकल कि वो एड़टाईस्मेंट करके पेसा कई गुना ज़्यादा पेसा लेते और अच्छी क्वालिटी का भी आपको यह नहीं दे तो इस तरीके से ये lesson है बहुत ही अच्छी तरीके से author ने लिखा है इसको और कफी दुख भरी कहानी ही देखा जाये तो लेकिन यहाँ पर एक quality जो word है इसको dedication दिया गया है कि इस quality को बरकरार रखने के लिए इन्होंने अपनी पूरी life न तो लोगों के साथ ही उस्वासगात किया न लोगों को लूटा और पूरा मेहनत के साथ में इन्होंने अपने product जो दिये हैं अच्छी quality का लेदर लगा के shoes बनाना और shoes को भी इसे नहीं कि एक छोटा मुटा काम कर रहे हैं उसको भी एक artist की तरह बेटके दिन रात मेहनत करना यह सब करते वे वो लोग starvation के वज़े से खतम हो गए ओके तो यह आपके पूरा lesson है आज के लिए तनहीं काफी है आप लोग इसको line by line अच्छे से you have to go through the book line by line आपको अब story अच्छे से समझ में आएगी जब आप line by line इसको word by word पढ़ेंगे ठीक है ओके बाइ